लेकिन और कम भी हो सकती है आप जहां से भी लेना चाहें और यह इसका performance है यहाँ पे देख सकते हैं यह देखिए दोस्तों नो पैनल इसमें मैंने लगाई हुए आप देख सकते हैं खुदी पेछी वीडियो में दिखाया था और यह detail में इसकी वीडियो देख नहीं है तो मे मैं फिर से आपका में तो जितंदर ती चोहान एक सोलर से डिलेटिड वीडियो लेकर कर अपने चैनल पर आया हूं तो बस यही कहना चाहता हूं कि अपने चैनल पर मैं सोलर से डिलेटिड सोलर वाटर पंप से डिलेटिड वीडियो बनाता हूं आज आपको दिखाता हूं यह 3HP की DC motor है PM DC आप देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हुए है यह 3HP की permanent magnet DC motor है इसके 3000 RPM है और 180 volt लेती है 15.5 लेकर चलती है कि यह वेली पर्मनेंट मैगनेक DC motor यह सिंपल तू वायर ऑपरेशन है इसका एक यह पॉजिटिव बाला वायर है यह निगेटिव बाला वायर है और एक चीज और बता दूं कि इसको आप डाइरेक्ट चला सकते हैं बिना किसी पैनल की स्रीज बनानी है आपको 180 बोल्ट बनाने है और 15-16 एंपर बनाने है और आप इसको कनेक्ट करके शोलर से डाइरेक्ट चला सकते हैं यह मैंने चलाई थी देखो यह यहां पर इसमें इंजन का जो क्लिपिंग सेट होता है वो मैंने इस पर लगा के चलाया था तो यह जिसमें कपलिंग लगती है इंजन की वो मैंने इसकी सापट पर यह लगाया हुआ है और इसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर डाली हुए थ्री dc monoblock solar water pump कर और भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा तो जिस किसी भाई को भी यह डीशी मोटर चाहिए यह चाहिए यह तो चाहिए या कोई और 3HP की मोटर चाहिए या सॉलर वाटर प्रम चाहिए तो मुझे कॉंटेक्ट करें नंबर में वीडियों बता दिया अपनी और भी मैं आपको दिखाऊंगा और भी मोटर मेरे पास हैं उनको मैं चला करके दिखाऊंगा इसका तो आप डाइरेक्ट इसका म तक युद्स का दिखाऊंगा अभी अपने इसमें डेक्सिस्टेशन में टेक्सिक्षांगा युदे लिंक है तो इसकी वीडियों भालत देख सकते हैं और भी डिसी मोक्राशा वह मैं आपको दिखाऊंगा पश्ण्यूर्णक करें चाहिए अज़ों कि लिखाऊंगा जो दोस्तों अभी मैंने आपको 3HP की पर्मनेंट मेंगनेट DC मोटर दिखाए थी इसका मैंने 3HP DC मोनो ब्लॉक पंप बनाके अपने खेत पर चलाया था इसकी वीडियो मैं डेक्स पेशन में लिंक में डाल सकता हूं या आप मेरे चैनल पर उसको देख सकते हैं एक मोटर यहां पर है यह भी पर्मनेंट मेंगनेट DC मोटर है यह इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं और यह जो बोल्ट लेकर चलती है यह 180 बोल्ट DC लेकर चलती है यह पर्मनेंट मेंगनेट मोटर है यह यहां पर यह इसके सीशे फैन लगा हुआ है कोलिंग के लिए इसमें तीन बायर दिये हुए है जिसमें रेड वाला पॉजिटिव है और ब्लेक वाला निगेटिव है और यह जो यलो बायर दिया है यह अपको अर्थिंग वाला बायर तो इससे आपको कोई लेना देना नहीं है आपको अगर यह मोटर चलानी है तो आपको सीधे यह देखिए मैं चलाके दिखाता हूं अपनी छत पर मैंने यह तीन-तीन सो बाट के चार पैनल लगा है यहां और इससे direct operation होगा बिना किसी controller के बहुत high speed motor है तो देखिए यहां पर चला रहे हैं इसको अभी हम सीधी चला के दिखाएंगे यह यहां पर तार लगा रहे हैं इनके देखिए यह अभी यह रेट बाला रेट पर लगाया ब्लैक बाला ब्लैक पर यहां से देखिए कितनी high speed motor ह अभी सायद कोई तार लूज है अतार को कि कर देता हूँ कि अब देखिए हां पर यह चल गई है तार में लूजिंग की बायर में अब हटा के चला यह दुवारा से यह सिंपल ऑपरेशन है देखिए निगेटिव बला निगेटिव पर लगाना है चार की स्रीज माना ली तो अभी मेरे पास यह यहां पर यह लगवा एक सो तीज पैंतिस वोल्ट हैं मात्र और यह 180 वोल्ट लेकर चलती है तब यह पहुच इसके पूरे आर्पियम आते हैं अभी आप देख सकते हैं स्पीड इसकी देखिए काले पाले निचे करो जो हुआ है बाइर आपको चैनल करने है रेट को ब्लेक पे लगाना है रेट को रेट के रही है उप्रेंगे में तो देखी दोस्तों इसका में यूज बता रहेता हूं आप इसको कहाँ उच कर सकते हो आप इसको अपने तीन होर्सपावर तक के बाटर पम्पे यूज़ कर सकते हो यानि 4x4 का पम्प चला सकते हो इससे या 3x3 का या उससे कम का जो भी पम्प आप इससे चला सकते हो दूसरी चीज जो हमारी 14 इंची या 16 इंची की चक्की होती है वो डाइरेक्ट आप बिना किसी कंट्रोलर के लगाने पड़ेंगे व मैं इसको चला सकते हैं इसे यहीं पर आप देख लिए कि इससे बाटर पम्प बना करके कैसे चलेगा और 4 पका और चारह काटने के लिए लिए आपको च्जे पेनल लगाने पडेंगे और डाइरेक्ट आपको बिना किसी कंट्रोलर के सीधे रेट को रेट पे देना है बिलैक को बिलैक पे आप इसको चला सकते हैं अगर किसी भी भाई को यह चाहिए मोटर तीन एच्पी की यह पंप चाहिए बाटर पंप तो मुझे कॉंट्रेक्ट करें नमबर मैंने अपनी प पाल सीधे आवता हुंदे आप अभाई को बिला को बना आप टूँए जना है काई पींचे आउट सुने ने जना आप आड़ी सूने पंजे आज पढ़ा है, वो लुफे मोग मैं आज भी एंग, जा राख राख राख, राख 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 राख, राख, राख राख राख, राख करीब 25 यार के आसपास मोटर की कीमत इसमें पर जाती है 3HP DC मोटर की लेकिन और कम भी हो सकती है आप जहां से भी लेना चाहें और यह इसका परफोर्मेंस है यहां पर देख सकते हैं यह देखिए दोस्तों नो पैनल इसमें मैंने लगाए हुए आप देख सकते हैं खुदी पेचली वीडियो में दिखाया था और यह डिटेल में इसकी वीडियो देखनी है तो मेरा चैनल की आप खोलें प्लेलिस्ट या मेरे चैनल पर होमपेज खोलें बहाँ पर आपको यह वीडियो देखने को मिल जाएगी आपकी कोई भी समस्या आ रही हो solar pump से related, पानी कम दे रहा हो या current कमा रहा हो या चक्कर पूरे नहीं बन पा रहे हो मुझसे जहां तक जो संभब आपकी मदद होगी, मैं phone पर आपकी मदद करूँगा आप मुझे call करें, देखिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप call तो उठाते नहीं, भाई विजी रहता हूँ दिन में, काम भी रहता है आप मुझे वाट्सअप पे simple सा message डाल दें जब मुझे time मिलेगा आपका में reply कर दूँगा और आपकी जो समस्यारी है उसका वीडियो बना के मुझे वाट्सअप पे send कर दें मैं वीडियो देखूँगा कि क्या समस्यारी हो सकती है और भही से अगर मुझे समाधान होगा तो आपको बताने ही कोसिस करूँगा अगर आना होगा आपके यहां पे बिजिट करना हो तो बिजिट भी कर दूँग तो दोस्तों बने रहें इसी परकार बहुत बहुत धन्यवाद